तो है गाइस, तो आपका स्वागत है आज। तो आज हम सॉल्व करेंगे capgemini का pseudo कोड का राउंड का जो क्वेश्चन आता है, उसमें जो क्वेश्चन आता है वो सब सॉल्व करेंगे। ये सारे क्वेश्चन इस साल आ चुके हैं, इसी साल आ रहा है, मतलब कई सारे कॉलेज में हो चुका है, तो वहीं से मैं कहीं कहीं से जुगाड़ कर किया हूँ। तो ये सब इस, इस साल आ चुके हैं, तो आपके लिए जो जिनके यहाँ नहीं आए उनके लिए काफ़ी एक इंपॉर्टेंट मतलब हो जा रहा है कि ये क्वेश्चन आने के चांस बहुत ज़्यादा है। और एक बात और कि ये pseudo कोड तो मैं करा दे रहा हूँ, मुझे सुनने में आया कि एप्टीट्यूड टेस्ट जो होता है वो नहीं हो रहा है, वो इस साल से बंद हो गया है। तो अगर इसलिए मैं उस पर वीडियो नहीं बना रहा हूँ, लेकिन अगर हो रहा है आपको वैसे वीडियो चाहिए तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में, आप मुझे डिस्क्रिप्शन में बता दीजिएगा, मैं उस पर वीडियो बना दूँगा, उसमें दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आइए आज पहले pseudo कोड का देख लें। तो पहला क्वेश्चन क्या है, what is the time complexity of searching an element in a circular linked list. तो सर्कुलर लिंक्ड लिस्ट आप जानते ही होंगे, ये ऐसे मतलब रहेगा कि सब जैसे जितना भी उसमें एलिमेंट है सब वापस घूम घूम के इंटरकनेक्टेड हो जाता है, ठीक है, ऐसे। तो इसमें बताना है कि को, कोई भी एलिमेंट सर्च करने के लिए टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होता क्या है, ठीक है। तो मान लीजिए वो एलिमेंट ये रहा, तो अगर हम यहाँ से सर्च करना चालू करें तो इसको देखेंगे, फिर आगे जाके इसको देखेंगे, फिर आगे जाके यहाँ देखेंगे, तो हमें ये इधर मिलेगा। तो इसका ऐसा नहीं है कि वो कहीं भी कहीं भी मिल सकता है, इसका मतलब है कि मतलब यहाँ भी मिल सकता है, यहाँ भी मिल सकता है, एकदम लास्ट मिले फर्स्ट में मिले। तो क्योंकि ये कहीं भी एक एक लूप पूरा चलाना पड़ेगा, एक एक करके सबको देखना पड़ेगा कि क्या वो है कि नहीं है, मतलब सारा को चेक करना पड़ेगा, जितना एलिमेंट है उसमें सबका चेक करने का नौबत आ सकता है। तो इसीलिए क्योंकि ये देखिए मैंने हमने यहाँ से चालू किया था, मान लीजिए ये एलिमेंट इधर रहा था और हम ऐसे मूव कर रहे हैं, तो ये हमें सबसे लास्ट मिलता है, ये जो हमारा जो सर्चिंग एलिमेंट है सबसे लास्ट में मिलता है। यहाँ मिल जा रहा है तो वन हो जाएगा, लेकिन वैसे नहीं, हमें वो इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी का बताना है कि मतलब जनरल केस बताना है कितना हो सकता है जनरल केस। तो जनरल केस आपका ये हो जाएगा O of N. O of N क्या होता है, पूरा जितना लिंक्ड लिस्ट है उसमें एक बार आइटरेट करना, उसको हम बोलते हैं ओ ऑफ एन। तो इसीलिए ये आपका ओ ऑफ एन होगा और इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन हो गया। अब आइए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। इन द वर्स्ट केस, ये ध्यान रखिएगा, वर्स्ट केस में the number of comparison needed to search single singly linked list of length n for given element is. तो इसका क्या है, ये सिंगल लिंक्ड लिस्ट है और ये सर्कुलर नहीं है, तो ये कुछ इस ऐसा रहेगा। तो ये ऐसा कोई लिंक्ड लिस्ट है कि ये सीधा चलते जाएगा, ठीक है, सिंगल है, इसका कोई ब्रांच कुछ नहीं है, सिंगल है।
तो इसमें वर्स्ट केस में क्या होगा? वर्स्ट केस में होगा कि हमारा जो एलिमेंट है वो लास्ट में मिलेगा। क्यों? क्योंकि हम यहाँ से चालू करेंगे, फर्स्ट से लिंक्ड लिस्ट में फर्स्ट से चालू होगा, उसके बाद यहाँ जाएंगे सेकेंड, फिर थर्ड, फिर डॉट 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 डॉट, ये जो लास्ट एलिमेंट रहेगा ये मान लीजिए एन है, तो हमें टोटल कितना बार जाना पड़ा एक एलिमेंट से दूसरे एलिमेंट तक, एन टाइम जाना पड़ा। इसीलिए इसका भी आपका आंसर हो जाएगा ओ एन, इसका आंसर हो गया ओ ऑफ एन, ठीक है। ये भी, ये इसका आंसर हो गया ए, नहीं सॉरी यहाँ था ना, हाँ तो इसका आंसर हो गया एन। ये क्यों, ये क्या बताना है हमें, नंबर ऑफ कंपैरिजन बताना है। तो नंबर ऑफ कंपैरिजन मैंने बोला वर्स्ट केस है लास्ट में होगा, लास्ट में होगा तो यहाँ ऐसे ऐसे जाते रहेंगे, तो नंबर कितना बार कंपेयर करेंगे, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये एंथ वाला टर्म है तो ये आपका एन लगेगा, ठीक है। तो ये आपका टोटल कंपैरिजन एन लग जाएगा क्योंकि लास्ट में है, वर्स्ट केस वही होता है। अब भाई आगे बढ़ते हैं। Which of the following will give the best performance, इसमें बताना है कि कौन सा सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस दे रहा है। सिंपल भाषा में बोले तो किसका जो अंदर का वैल्यू है वो का, वो जो ये वाला वैल्यू है ब्रैकेट के अंदर उसको सबसे छोटा कौन सा है यही बताना है, क्योंकि जितना कम होता है उतना फास्ट होता है। एन है तो सब एक बार लगेगा, ठीक है। तो पहला क्या है एन, एन मतलब है कि सारा जो जितना है उसको चेक करेंगे एक एक करके, ठीक है, एक बार लूप पूरा चलेगा। ये क्या है एन नॉट, ये नॉट नहीं है, ये आपका फैक्टोरियल का एन फैक्टोरियल। तो इसका क्या मतलब हो गया, इसका मतलब हो गया आपका एन का फैक्टोरियल, एन का फैक्टोरियल एन से बड़ा होता है तो ये भी नहीं होगा। ये क्या हो गया N log N, N log N, ठीक है, N log N O N से बड़ा होता है, इतना ध्यान रखिएगा। ओ ऑफ एन जो है वो O of N log N से कम होता है, मतलब ये कम है ये बड़ा है। अगर ओ सिर्फ लॉग एन होता है, एन नहीं होता, तब वो इससे छोटा होता है, ठीक है। सबसे छोटा होता है आपका, ये मैं आपको बता दे रहा हूँ, आपको काम आ सकता है। जैसे ओ ऑफ ये वन जो है ये सबसे छोटा होगा, ठीक है। उसका बाद जो आता है, इसका बाद आता है आपका ओ ऑफ लॉग एन, ठीक है, लॉग एन, ये इसके बाद आता है। इसके बाद आता है आपका ओ ऑफ एन, उसके बाद आता है आपका O of N log N, फिर आपका आता है ओ ऑफ एन स्क्वायर। ऐसे ही आता है। अगर आपको नहीं पता तो आप ये रट जाइए, ठीक है, कि ये बड़ा होता है ये छोटा होता है, ज़्यादा उतना दिमाग लगाने की जरूरत भी नहीं है। आप ऐसे चेक कर सकते हैं, लॉग एन का वैल्यू निकालिए, एन लॉग एन का वैल्यू निकालिए, एन का वैल्यू निकालिए, कंपेयर करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन अगर आपको नहीं आता है तो ये आप समझ जाइए कि ये सबसे छोटा वन होता है, फिर होता है आपका लॉग एन, फिर होता है एन, फिर होता है एन लॉग एन, इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये ऐसे ही काम करता है। अब आइए, और फिर और क्या था, एक एन का पावर सी, तो एन का पावर सी तो एन स्क्वायर एन क्यूब तो ऐसे ही बदनाम है, आपको भी पता होगा कि उस उतना जा रहा है तो आपका टाइम लिमिट एक्सीडेड हो जाएगा, तो उस सबसे तो दूर रहना है। तो सबसे छोटा हमें क्या मिला यहाँ पे अभी तक, ओ ऑफ एन ही मिला, तो यही सबसे छोटा है, ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। हाँ, इसमें क्या है, हाउ क्वेश्चन नंबर फोर है, how many times loop be executed, loop कितना बार चलेगा।
तो हमें दिया हुआ C H is equal to B C H is greater than equal to A एक सी एच जो है कैर हमारा, वो ए से बड़ा होना चाहिए ए के इक्वल होना चाहिए। और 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 एंड एंड है, ये आपका एंड एंड है मतलब ये दोनों कंडीशन ट्रू होना चाहिए, ठीक है? तो क्योंकि एंड एंड है तो सी एच को जेड से बड़ा, ये आपका छोटा रहना चाहिए या फिर आपका इक्वल रहना चाहिए। तो ये टोटल कितना बार चलेगा? आपको पता ही होगा ए से लेके जेड तक टोटल 26 कैरेक्टर होते हैं, ठीक है? और यहाँ क्योंकि इक्वल इक्वल है तो ये दोनों से इक्वल भी रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्योंकि हम बी से चालू कर रहे हैं तो एक कैरेक्टर हमें माइनस करना पड़ेगा, माइनस वन, ए नहीं आएगा। बी से लेके B C D dot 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 आपका जेड तक ये चलेगा। जेड तक क्यों चलेगा? कि यहाँ दिया हुआ है इक्वल होने से कोई दिक्कत नहीं, इक्वल तक भी चलेगा, तो ये आपका जी तक चलेगा। तो क्योंकि ये बी से जेड तक चल रहा है तो ये माइनस वन कर देंगे तो आपका आंसर कितना जाएगा, ट्वेंटी फाइव। बहुत सिंपल सिंपल है, कुछ इसमें हार्ड नहीं रहता, ज़्यादा टेंशन लेने का बात नहीं है। आ, ये है कि एकदम ये सब इसमें सिंपल ही आएगा, आपको बस कर देना है। और ऐसा भी नहीं है कि आपको सारा का सारा ही सही करना पड़े, क्योंकि बहुत लोग ऐसे रहते हैं कि जैसे कुछ आता ही नहीं है, तो अगर आपको थोड़ा सा भी आएगा ना तो आप सेलेक्ट हो जाएंगे, तो उसका टेंशन मत लीजिएगा आप लोग, ठीक है। खाली कॉन्फिडेंस रखिएगा कि आप हो सकते हैं, बस इतना। और फिर क्या है, कंसिडर द फॉलोइंग, ये क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है, question number five. Consider the following piece of code, what will be the space required for this code. तो इसमें बताना है कि ये हमारा कोड कितना जगह ले रहा है। तो यहाँ देखिए, यहाँ से कोड चालू है और यहाँ से एंड है, ठीक है। एक इंट आपका दो बाइट लेगा, एक इंट आपका दो बाइट लेगा, ठीक है। तो हमें बताना है, तो देखिए इंट का कितना सारा है, इंट सम, सम है और आई है, दो वेरिएबल डिक्लेयर हुआ, मतलब टू प्लस टू आपका फोर हो चुका है, ठीक है। टू प्लस टू फोर हो चुका है। कैसे हुआ, एक ये सम और एक ये आई, दो है तो आई सम और आई दो दो हो गए चार, ठीक है। अब आगे आए, ये लूप चलेगा आपका एन टाइम्स, ठीक है, ये लूप चलेगा आपका एन टाइम्स। तो सम तो पहले ही डिक्लेयर है, उसका स्पेस तो है ही। यहाँ ए आई ए आई जितना चलेगा उतना ए आई नया आते जा रहा है, तो उतना टाइम्स आपका ए आई भी आपका देखिए यहाँ पे इंट है, जो एरे है ये इंट का है, तो ये जितना बार आपका चलेगा उतना प्लस टू होते जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, टू इंटू कितना बार चल रहा है, ये एन टाइम्स चल रहा है, जीरो से एन माइनस वन तक चल रहा है, जो कि हो जाता है आपका एन टाइम्स। ये आपको पता नहीं होगा तो वही है, ये एन टाइम लूप चलेगा क्योंकि जीरो स्टार्ट हो रहा है, एन के नीचे एन माइनस वन तक चलेगा, तो एन टाइम हो गया। तो ये कितना हो गया, N into size of A, ठीक है, A of I, A of I का साइज क्या है, टू, तो एन इंटू टू, तो ये टू एन हो गया, ठीक है। और यहाँ पे ये तो देखिए, अगर आप खाली अगर आप ये सब कैलकुलेट करते हैं, इतना सब कर लेते हैं, यहाँ सम का हो गया, आई का हो गया चार, और फिर यहाँ पे आए और आप टू एन भी यहाँ ऐड कर लिए, ठीक है, ये सब हो गया। एक ये एन है उसका भी आप जो एन है उसका भी हो गया, तो टोटल कितना हो गया, टू एन प्लस सिक्स। तो यहाँ गलती हो जाता है बहुत लोग का, क्यों? क्योंकि ये सब आप कैलकुलेट ही नहीं करते हैं।
यहाँ देखिए जो फंक्शन है ये भी इंट है, तो इसका भी मतलब कुछ रिटर्न वैल्यू है, और क्योंकि ये इंट में डिक्लेयर है तो इसका भी टू बाइट्स होगा। तो टोटल कितना हो गया, टू इसका हो गया टू, फिर इसका एन का हो गया टू फोर, फिर सम का हो गया प्लस टू सिक्स, आई का हो गया प्लस टू एट, और ये एरे का क्या था टू इंटू एन, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा two n plus eight, two n plus eight, ये आपका आंसर हो गया। समझ रहे होंगे आप, काफ़ी सिंपल है। तो आगे आइए आगे और देखते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, what will be the output of the following pseudo code. ये ये आपका कोड है, इसको मैं आपको करके दिखाता हूँ, ऐसे यहाँ समझ में नहीं आएगा। तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन काफ़ी आसान भी है, अगर थोड़ा सा आप देख लेंगे तो ज़्यादा करने का मेहनत नहीं है। तो देखिए हमें क्या दिया हुआ है, पहले क्या है कि इनपुट लिया है a equal to eight, b equal to nine, फिर ये फंक्शन है, इसमें हम ए को पास कर रहे हैं, बी को पास कर रहे हैं। ये ध्यान रखिए यहाँ पे एक कॉपी पास होता है, फंक्शन में कॉपी पास होता है, आपको याद है फंक्शन में कॉपी पास होता है। अगर वेरिएबल का नाम अलग भी हो सकता है उससे कुछ दिक्कत नहीं आता है, क्यों? क्योंकि एक कॉपी पास हो रहा है, ठीक है। अब देखिए if a is less than b, तो पहले हम इसको लिख देते हैं ए, यहाँ ए हो गया, यहाँ बी हो गया, ठीक है। तो ए कितना था एट और ये कितना हो गया नाइन, ठीक है। If a is less than b, क्या ए बी से लेस है? हाँ, तो हम क्या करेंगे रिटर्न बी कॉमा ए। तो मतलब अब क्या हो गया, अब बी कॉमा ए पास होगा, इसका मतलब क्या हो गया, पहले बी पास हो रहा तो ए में बी का वैल्यू स्टोर हो जाएगा और इसमें ए पास हो रहा था तो इसमें ये ए स्टोर हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए, तो अब यहाँ पे क्या होगा, नाइन पास होगा, नाइन एक ए हो जाएगा आपका नाइन, बी हो जाएगा आपका एट, क्यों? क्योंकि यहाँ उल्टा पास हुआ है तो ये भी अब उल्टा हो जाएगा, ठीक है। तो ये रिवर्स हो जाएगा। अब ए यहाँ बड़ा हो चुका है तो इसमें तो आएगा नहीं, ठीक है, ये इस पार्ट में आएगा नहीं। अब जाएगा एल्सिफ पार्ट में, क्या else if b is equal to zero, b zero नहीं है तो यहाँ पे भी काम नहीं करेगा। हम तो यहाँ तो यहाँ अभी काम करेगा। तो एल्सिफ पार्ट में क्या है, पूछ रहा है क्या b is not equal to zero, हाँ बी तो जीरो नहीं है, एट है। तो रिटर्न क्या होगा, रिटर्न होगा आपका a plus function of a comma ये बी माइनस वन। तो ए प्लस, ए प्लस से ध्यान रखिए, तो ए कितना है हमारा नाइन, तो हम यहाँ प्लस नाइन कर देंगे, ठीक है, प्लस नाइन कर देंगे। और फिर ये नया फंक्शन कॉल होगा, इसमें ए का वैल्यू रहेगा नाइन, बी का वैल्यू रहेगा सेवन। फिर यहाँ फिर फिर इसमें आएगा, फिर हम ये तो होगा नहीं ए लेस देन, फिर यहाँ आएंगे बी नहीं ज़ीरो नहीं है तो इसका होगा, फिर क्या होगा, फिर क्या होगा प्लस नाइन, ए प्लस है तो फिर प्लस नाइन होगा। फिर अब कितना कॉल होगा, अब हो जाएगा आपका नाइन और सिक्स, फिर यहाँ प्लस नाइन होगा, फिर आपका क्या होगा नाइन और फाइव, फिर यहाँ प्लस नाइन हो जाएगा, ऐसे चलते जाएगा, ठीक है। और ये तब तक चलेगा जब तक जो बी है वो ज़ीरो ना हो जाए। देखिए जब ज़ीरो हो जाएगा, जब ज़ीरो हो जाएगा तो रिटर्न ज़ीरो हो जाएगा, तो यहाँ क्या होगा प्लस ज़ीरो और बाकी जगह प्लस नाइन प्लस नाइन रहेगा। तो नाइन कब से चालू हुआ है, एट से चालू हुआ है, जब बी एट था तब से प्लस नाइन होना चालू हुआ है। क्यों प्लस नाइन, क्योंकि ए प्लस कर रहे हैं, तो ये नाइन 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 और कब तब तक चल रहा है जब तक ए वन ना हो जाए, ठीक है, जब तक चलेगा क्योंकि ज़ीरो होने से प्लस ज़ीरो हो रहा है और हमें लास्ट में यही रिटर्न करना है। तो इसका मतलब है कि नाइन को हमें plus nine plus nine eight times करना पड़ेगा, एट से वन तक, मतलब वन से लेके एट तक करेंगे तो प्लस नाइन एट टाइम्स होगा, तो इंटू एट भी हो सकता है, तो नाइन इंटू एट हम कर देंगे सिंपल से, जो कि आंसर हो जाएगा हमारा सेवेंटी टू। तो यही हमारा आंसर है सेवेंटी टू। यहाँ देखिए आंसर क्या दिया हुआ है, यहाँ भी आपका आंसर सेवेंटी टू ही दिया हुआ है, तो यही आपका सही आंसर है। अब आइए आगे देखते हैं, what is the output of the following pseudo code. यहाँ देखिए एम को नाइन दिया हुआ है, एन को सिक्स दिया है, m is equal to one और n is equal to minus one, m is equal to m plus one n, ठीक है, if m is greater than print, ये सब तो ठीक है। तो आइए देखते हैं दिया हुआ क्या है, एम कितना था, एम है नाइन, एन कितना है सिक्स। तो इस लाइन में आएंगे तो आपका एम प्लस वन होगा, एम इज इक्वल टू, आप एम कितना हो गया टेन हो गया, तो ये कट के आपका टेन हो जाएगा। फिर इस लाइन में आएंगे तो माइनस वन कर रहे हैं एन को, तो एन कितना हो गया, ये आपका सिक्स माइनस वन, तो ये आपका फाइव हो गया। ये सब ध्यान दीजिए, जो यहाँ एन कैपिटल है तो इतना pseudo कोड में इतना ध्यान मत दीजिएगा। pseudo कोड आपका एक सिर्फ एक एग्जाम्पल रहता है, रफ ड्राइंग रहता है बोल सकते हैं, तो इसमें ज़्यादा आप जो मतलब सिंटैक्स विंटैक्स लेके उतना कुछ ये मत कीजिएगा, जैसे दिया हुआ है जो नॉर्मल लॉजिक लग रहा है वो लगाइएगा, और क्योंकि आप में से और कुछ पूछेगा भी नहीं, इतना लिख ले लीजिए, जो नॉर्मल लॉजिक लग रहा है वही लगाए, क्योंकि इसमें कोई सिंटैक्स का कोई खेल नहीं रहता है, pseudo कोड है, कोड नहीं है, pseudo कोड है, ठीक है। तो फिर एम क्या हो गया, m is equal to m plus n, m कितना हो गया था हमारा टेन हो गया था, एन कितना था फाइव, तो अभी जो हमारा नया अपडेटेड एम हो जाएगा वो हो जाएगा आपका फिफ्टीन, क्यों टेन प्लस फाइव, ये टेन हो गया था इस लाइन पे और ये फाइव हो गया था इस लाइन पे, तो ये फिफ्टीन हो गया। क्या एम एन से बड़ा है, क्या पंद्रह, क्या पंद्रह पाँच से बड़ा है, हाँ, तो हम एम को प्रिंट कर देंगे, तो प्रिंट क्या होगा हमारा पंद्रह प्रिंट होगा। देखिए ऑप्शन में भी ये पंद्रह और आंसर डी है। तो आज का वीडियो में इतना ही। आ, बहुत हम कितना क्वेश्चन कर लिए हैं टोटल, हम आठ क्वेश्चन किए हैं, नहीं सात क्वेश्चन किए हैं, अभी आगे भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, उसका भी चाहिए होगा तो आप बता दीजिएगा, मैं ऐसे बना ही दूंगा। तो अगर आपको अच्छा लगा वीडियो में तो लाइक कर दीजिएगा, नए हैं तो SCBSCRIBE कर दीजिएगा, और अगर कुछ और चाहिए या फिर कुछ रिक्वेस्ट हो या कुछ भी हो तो कैसा कमेंट कर, तो वो कमेंट कर दीजिएगा, मैं वैसे कुछ बना दूंगा, या कुछ कुछ अच्छा ना लगा तो वो भी कमेंट कर दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, तो तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना और सेफ रहें, और बाय बाय।
Up.